अमूमन नब्बे फीसदी महिला ग्राम प्रधानों की हैसियत रबर स्टैंप जैसी है। उन्हें घर की दहलीज तक ही सीमित कर दिया गया है, लेकिन बाराबंकी की चंदवारा की ग्राम प्रधान ने एक मिसाल कायम की है। घर की दहलीज से निकलकर इन्होंने गांव को उस मुकाम तक पहुंचा दिया जिसकी आज राष्ट्रीय स्तर पर पहचान है।
जग को जीवन देने वाली मौत भी तुझसे हारी है। कोमल है तू कमज़ोर नहीं, शक्ति का नाम ही नारी है। जिला मुख्यालय से तकरीबन 20 किलोमीटर दूर मसौली विकास खंड का यह है चंदवारा गांव। हाईटेक गांव चंदवारा आज किसी पहचान का मोहताज नहीं। मॉडल गांव के रूप में इसकी पहचान राष्ट्रीय स्तर तक है। खास बात यह है कि इस गांव को इस मुकाम तक पहुंचाया है यहाँ की महिला ग्राम प्रधान प्रकाशिनी जायसवाल ने। गांव में प्रवेश करते ही हर घर के बाहर शौचालय नजर आएगा। जगह जगह दीवारों पर स्वच्छता के स्लोगन और सड़क किनारे कूड़ेदान नजर आएंगे। गांव में प्रवेश करने वाले लोगों की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए जगह जगह कैमरे भी हैं। प्राथमिक स्कूल पर नजर डालेंगे तो आप चौंक जाएंगे, क्योंकि यह किसी कॉन्वेंट स्कूल से कम नहीं।
सबसे पहले हमने शिक्षा पे काम किया कि जैसे हमने अपने प्राथमिक विद्यालय एक ऐसा विद्यालय बनाया कि लगे कि एक कॉन्वेंट स्कूल है, उसमें शौचालय अच्छा बनवा दिया, बच्चों को खेलने के लिए झूले लगवा दिए, वाटर पार्क भी लगवा दिया कि और हमने कैमरे लगवा दिए। जो अपराध होते थे, बालिकाओं के साथ अपराध होते थे, और बाहर स्वच्छता में भी हमें आसानी हुई कि बाहर शौच के लिए कोई जा रहा तो एक जो है लोगों की थिंकिंग बन गई है कि नहीं ये प्रधान जी के यहाँ नोट हो रहा है। 2015 में जब चुनाव जीतने के बाद हम प्रधान बने तो लोगों को लेकर पहले गांव का भ्रमण किया और गांव का भ्रमण किया तो हमें जानकारी ये हुई कि जो है हमें मूलभूत आवश्यकताओं पे काम करना है। मूलभूत ज़रूरतें जैसे कि शिक्षा, स्वास्थ्य, स्वच्छता। यही है कि पुरुष बाहर निकलने नहीं देते हैं, उनको काम करने की आज़ादी नहीं देते हैं, इसी कारण महिलाएं पीछे हैं। बल्कि ये नहीं, महिलाओं में ऐसी थिंकिंग नहीं है कि हम कोई कार्य नहीं कर कर, बल्कि पुरुषों पुरुष लोग बाहर आने नहीं दे रहे हैं।
तो ये थी हमारे साथ चंदवारा ग्राम की प्रधान प्रकाशिनी जायसवाल जी, जिन्होंने साबित कर दिया है कि महिला होते हुए भी गांव को कैसे विकसित किया जाए। इनका मानना है कि जो चूल्हा और घर की चार दीवारी तक महिलाएं सीमित हैं, उनको आगे आना चाहिए, जिससे वो पुरुषों के, के कदम से कदम मिला सकें। अलीम शेख, ईटीवी, बाराबंकी।